Subscribe कीजिए bvisitor चैनल को और बेल आइकन को दबाएं ताकि नई वीडियो सबसे पहले आप देख पाएं। गुड मॉर्निंग दोस्तों, मेरा मैं साहिल, आप देख रहे हैं इसमें आपका फ़ायदा। जी हाँ, जानकारी इसमें आपका फ़ायदा। दोस्तों, मेरे पास एक व्यूअर का कमेंट आया था कि क्या NRI भी आधार कार्ड बनवा सकते हैं? तो जी हाँ, आधार कार्ड वो भी बनवा सकते हैं और उसको बनवाने के लिए एक पूरा प्रोसीजर है जो कि मैं अब आपको ऑनलाइन जो है आधार कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर दिखाने वाला हूं। तो चलिए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ और समझते हैं इसका पूरा ऑनलाइन प्रोसेस कि कैसे आपको इसके लिए अप्लाई करना होगा। दोस्तों, जो लोग NRI हैं और वो आधार कार्ड बनवाने जा रहे हैं तो उनके सारे क्वेश्चंस का जवाब अब यहाँ इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको मिलने वाला है। तो सबसे पहले can an NRI apply for the Aadhaar card? जैसा कि मैंने बताया कि NRI aadhaar card के लिए अप्लाई कर सकता है, लेकिन उसके पास इंडियन passport होना मैंडेटरी है। तो उसको अगर मिल सकता है या वो बनवा सकता है तो इसके लिए उसको अप्लाई करना कैसे होगा, तो इसका जवाब आपको मिलेगा ये 7 नंबर पर। सबसे पहले उसको आधार कार्ड केंद्र पर जाना है, इंडियन passport लेकर जाना है, फिर एक enrolment फॉर्म वहां आपको मिलेगा, आप बाहर से निकलवा कर भी जा सकते हैं। ये है enrolment फॉर्म, आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का enrolment फॉर्म आपको दिखने वाला है। ये आपको प्रिंट आउट निकलवा लेना है और ये फॉर्म पूरा भरने के बाद आपको वहाँ पर इंडियन passport और ये पूरा फॉर्म भरना है और उसके बाद आपको अपनी ईमेल आईडी भी वहाँ पर बतानी है। और जो भी आप फॉर्म में भरेंगे, आप इसमें जो भी भरेंगे प्रॉपरली देख के भरेंगे कि उसमें जो भी डिक्लेरेशन, जैसे कि यहाँ पर आपको सिग्नेचर वगैरह करनी है, एक एक चीज़ आपको चेक करनी है। फिर उसके बाद आपको जिस, जिससे आप करवा रहे हैं ऑपरेटर से, उसको बोलना है कि सारी चीज़ें एक बारी मैं चेक करना चाहता हूँ ताकि कोई भी नाम मिस्टेक कुछ भी गलत ना हो, इसलिए आप एक बारी उसे चेक कर ले। सो आप अपना passport देंगे, वो स्कैन करेगा और उसके बाद यहाँ पर लिखा है एड्रेस प्रूफ के अंदर, अगर एड्रेस प्रूफ की मैं बात करूँ आपका passport ही चलेगा, लेकिन इसके अंदर वैसे तो बहुत सारे एड्रेस प्रूफ्स हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं जो इंडियंस हैं, लेकिन जो NRIs हैं उनके लिए सिर्फ passport ही वैलिड है। ये देखिए यहाँ पर आपको पूरी डिटेल्स मिलने वाली है और इस लिंक पर क्लिक करते ही आप ये चीज़ देख पाएंगे। उसके बाद नीचे की तरफ जाते हैं हम, यहाँ पर लिखा है आपको बायोमेट्रिक टेस्ट होगा जो वो आपको कंप्लीट करना होगा, वो वहीं पर वो खुद ही करेंगे। उसके बाद check all the details on screen, जो भी उस उन्होंने किया है वो सारी चीज़ें आपको चेक करनी है, जो भी आपके जो इंग्लिश लैंग्वेज में वो दिखाएंगे आपको पता होना चाहिए। फिर उसके बाद वहाँ से आपको एक enrolment स्लिप मिल जाएगी, उस स्लिप पर एक कोड लिखा होगा, एक नंबर लिखा होगा, जिससे आप एक हफ्ते बाद और कभी-कभी 3-4 दिन बाद भी अपडेट होकर आ जाता है। तो आपको इस साइट पर जाना है और ये साइट है ये वाली। यहाँ पर आपको enrolment स्लिप जो मिलेगी उस पर एक नंबर लिखा होगा चौदह डिजिट्स का, वो यहाँ डालना है। फिर यहाँ से डेट उस पर लिखी होगी, वो डेट सेलेक्ट कर लेनी है और ये कैप्चा यहाँ पर डाल देना है और स्टेटस चेक करना है, अप्रूव्ड लिखा आएगा, फिर आप उसको प्रिंट आउट करवा सकते हैं। तो इसके अलावा कुछ और क्वेश्चंस भी हैं। Can my passport be used for Aadhaar card update of my spouse? क्या आपका जो आधार कार्ड आपके स्पाउस के लिए यूज करते हैं, इसमें लिखा है if your passport has the name of your spouse, यानी कि अगर आपके passport पे आपके spouse का नेम लिखा है तो then it can be used as a proof of address, तब आप उसको as a proof of address use कर सकते हैं। अब तीसरा क्वेश्चन है, I am an NRI and I have an Aadhaar card, can my spouse be enrolled based on my Aadhaar card and passport? यहां पर यह पूछा गया है कि आ, अगर आप NRI हैं, आपके पास आधार कार्ड भी है, लेकिन आप खुद नहीं जाकर आपको, आप अपने spouse को भेज रहे हैं कि मेरे बिहाफ पे वो जो है passport के लिए अप्लाई कर दे और जो है उस पर अपडेट करा ले। तो इसके अंदर if spouse is NRI, अगर आपका जो spouse है वो NRI है तो उस केस के अंदर valid Indian passport of the applicant is mandatory as a proof of identity, यानी कि उसमें आपको passport देना होगा जिसका भी आप अप्लाई कर रहे हैं। दूसरा, अगर आपका spouse NRI नहीं है तो any valid proof of relationship, फिर उस केस में आपको अपना रिलेशनशिप का प्रूफ देना पड़ेगा और passport तो देना ही देना पड़ेगा। उसके बाद है what is the process for Aadhaar enrolment for children of NRI. अगर NRI के बच्चे हैं, अगर वो आधार कार्ड के लिए अप्लाई करते हैं तो अगर उनकी एज पाँच साल से कम है तो वन ऑफ द पेरेंट्स, यानी कि आ, माता और पिता में से कोई एक जा सकता है या गार्जियन जा सकता है, वहां पर जाकर जो है अप्लाई कर सकता है। और उसके साथ इसमें एक चीज और लिखी है, has to be authenticate on the behalf of the child and also give the consent for the enrolment of the minor by signing the enrolment form. उसमें वो जो enrolment फॉर्म मैंने आपको बताया है, इस केस के अंदर वो जो अप्लाई करने जा रहा है माता या पिता में से, वो एक कंसेंट देंगे, यानी कि सहमति देंगे कि मैं उसके बिहाफ पे जो है ये बना रही हूँ, ये बना रहा हूँ। तो ये फॉर्म वहाँ पे enrolment फॉर्म भरना होता है। अगर चिल्ड्रन जो है NRI है तो valid Indian passport of the child is mandatory as a proof of identity. और अगर वो चिल्ड्रन जो है NRI नहीं है तो रिलेशनशिप का प्रूफ देना होगा। अब उसके बाद है अगर चिल्ड्रन जो है पाँच से अठारह साल तक की एज के अंदर है तो उसके केस में भी वही चीज़ फॉलो होगी, वन ऑफ योर पेरेंट यानी कि माता पिता में से कोई भी जाकर अप्लाई कर सकता है। और अगर वो जो चिल्ड्रन है वो माइनर है यानी कि छोटा है तो valid Indian passport of the children is mandatory as a proof of identity. और अगर वो If the minor is an Indian residence not a NRI, अगर वो इंडियन रेजिडेंस है लेकिन NRI नहीं है तो उस केस के अंदर क्या होगा, no document in the name of the minor, any valid proof of relationship, यानी कि कोई भी रिलेशनशिप का प्रूफ चल जाएगा। और प्रूफ्स के जो मैंने आपको डिटेल्स में आपको यहाँ बार बार बता रहा हूं तो वो आपको यहां पर मिल जाएंगी। आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे, ये लिंक खुल जाएगा। ठीक इसी तरह से अगर minor has a document, use a valid proof of identity, अगर डॉक्यूमेंट है फिर तो कोई इशू ही नहीं है। तो ये सारी चीजें रहेंगी। और उसके बाद हम नीचे की तरफ चलते हैं। Can I give an international mobile number in my Aadhaar details? क्या आप अप, आधार, mobile number दे सकते हैं? Currently we do not support international and non Indian mobile numbers. अभी ये सर्विस नहीं है, आप अभी मोबाइल नंबर नहीं दे सकते हैं। नीचे है the address in my passport is not updated. अगर आपके आधार कार्ड जो आपका passport है उसके अंदर एड्रेस अपडेट नहीं किया गया है, I want to give my present address for my Aadhaar application, is that possible? हाँ जी, अगर आपका एड्रेस अपडेट नहीं है आप तब भी इंडियन passport देकर जो है अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों यही इसका एक प्रोसीजर है और ये सारे जो है ये आपको लिंक्स ऑलरेडी यहाँ पर दिए गए हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये यहाँ पर लिंक दिया हुआ है। तो दैट्स इट, इतना ही इसका प्रोसीजर है चेक करने का और अप्लाई करने का। सो दोस्तों अगर आपको किसी भी योजना के बारे में कोई जानकारी चाहिए तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप उसका नाम लिख सकते हैं। और अगर आपको डेली गवर्नमेंट जॉब्स के अपडेट चाहिए तो आप मेरे चैनल के कम्युनिटी सेक्शन में जा सकते हैं, मैं वहां डेली गवर्नमेंट जॉब्स के अपडेट डालता रहता हूं। और साथ ही साथ हर स्टेट की कुछ योजनाएं और सेंट्रल की यानी कि प्राइम मिनिस्टर द्वारा जो योजनाएं लागू की गई हैं वो मैंने अपने चैनल की प्लेलिस्ट में ऐड की हुई है। तो आप जिस किसी भी स्टेट से हैं आप उन सभी योजनाओं का फायदा उठा सकते हैं। So thank you guys, thank you so much. अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए, वीडियो के बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहें। जय हिंद, जय भारत।